Hello everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे यहाँ पे एक और नए रिक्रूटमेंट के बारे में, और ये रिक्रूटमेंट यहाँ पे रेलवे की तरफ से निकाला गया है, लेकिन ये रिक्रूटमेंट आपका अप्रेंटिसशिप के लिए निकाला गया है। मैं वीडियो शुरू होने के पहले ये बात यहाँ पे क्लियर कर दूँ, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे कैंडिडेट यहाँ पे बोलते हैं कि आप वीडियो शुरू होने के पहले ये बातें बता दीजिए, क्योंकि आपका समय यहाँ पर जो व्यर्थ ना हो। तो जो भी कैंडिडेट अगर अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं तो इस वीडियो पर यहाँ पर रुक सकते हैं, और बाकी अगर आप चैनल पर आ गए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके और एक वीडियो को लाइक करके आप जरूर जाइएगा। तो आइए देख लेते हैं इसी के बारे में क्या इसमें दिया गया है, इसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है, और इसमें अप्रेंटिस के यहाँ पर रिजर्वेशन के बारे में आपको क्या बताया गया है उसको भी हम एक बार यहाँ पे देख लेते हैं। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे डेट के बारे में, तो डेट यहाँ पे देखिए आपको एक ग्यारह दो हज़ार इक्कीस के इक्कीस से इसका ऑनलाइन आवेदन शुरू होगा, यानी कि अभी दो नवंबर से इसका आवेदन शुरू होगा, तब यहाँ पे टाइम है और नोटिफिकेशन पहले ही यहाँ पे आ गया है। तो जब आवेदन होगा तो आप यहाँ पे कीजिएगा, फिलहाल आप जान लीजिए इसकी एलिजिबिलिटी के बारे में, और एक एक बारह दो हज़ार इक्कीस तक आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। यानी कहते हैं एलिजिबिलिटी कंडीशन के बारे में, तो एज क्राइटेरिया में सबसे पहले देख लीजिए, जो एज आपका काउंट किया जाएगा वो आपका एक बारह दो हज़ार इक्कीस को यहाँ पे काउंट किया जाएगा, और इसमें आपका दिया गया है कि मिनिमम जो है आपका पंद्रह साल यहाँ पे दिया गया है, और यहाँ पे आपका चौबीस साल से अधिक यहाँ पे मैक्सिमम जो है यहाँ पे नहीं होना चाहिए एज ऑन एक बारह दो हज़ार इक्कीस तक। बाकी जो भी रिजर्वेशन वगैरह है वो सब चीज़ें यहाँ पे आपको प्रोवाइड किया जाएगा। बाकी और आपको अच्छी तरह से समझना है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगर आप यूआर कम्युनिटी से आते हैं तो आपका जो डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए वो आपका एक बारह उन्नीस सौ संतानवे से लेकर आपका तीस ग्यारह दो हज़ार छः के बीच में यहाँ पे आपका बॉर्न जो है यानी कि डेट ऑफ बर्थ आपका होना चाहिए। बाकी जो S C S C S T और ओ बी सी है जो उनको यहाँ पर रिजर्वेशन वगैरह प्रोवाइड किया गया है तो वो यहाँ पे देख सकते हैं, उनका यहाँ पे नाइन्टी टू से लेकर आपको दो हज़ार छः के बीच में होना चाहिए। तो ये पूरा लिस्ट आपको मिला है, यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। तो अब देख लेते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में। तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यहाँ पे देख लीजिए कि यहाँ पे दिया गया है the applicant should be already passed and prescribed qualification on the date issue of the notification बारह दस दो हज़ार इक्कीस तक, यानी कि जो भी क्वालिफिकेशन है आपको जो है बारह दस दो हज़ार इक्कीस तक आपका यहाँ पे कंप्लीट होना चाहिए, आप पास होनी चाहिए, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। तो देखिए इसमें आपके पास तो टेंथ यहाँ पे आप पास होना चाहिए, और टेंथ के साथ आपके अगर आपके पास यहाँ पे आई टी आई है तो आप इसमें बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। आई टी आई में आपका N C B T, S C B T दोनों है, तो दोनों में से आप किसी से किए हैं तो आप इसमें बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक डाउट यहाँ पे आप क्लियर कर लीजिए। बाकी देखिए यहाँ पे आई टी आई में कौन कौन सा trade यहाँ पे एलिजिबल है, तो trade आप देख लीजिए, बहुत सारे trade है यहाँ पे, फीटर है, उसके बाद यहाँ पे वेल्डर है, यहाँ पे आर्मेचर मशीनिस्ट है, कारपेंटर, इलेक्ट्रीशियन, यहाँ पे तकरीबन उन्नीस trade यहाँ पे आपको दिया गया है। तो ये अगर आप इन किसी trade में अगर आपने अपना आई टी आई कंप्लीट किया है तो आप इसमें बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद देख लेते हैं एप्लीकेशन फ़ी के बारे में। तो एप्लीकेशन फ़ी आपको सौ रुपये रखा गया है, और जो कैंडिडेट यहाँ पे एस सी, एस टी और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट है और साथ में जो वुमेन कैंडिडेट्स हैं उनको यहाँ पे कोई फ़ी यहाँ पे रिक्वायर्ड नहीं है। और बाकी आप फ़ी पेमेंट आप ऑनलाइन में आप कर सकते हैं। इसका ऑनलाइन आवेदन आपको इस ऑफिशियल जो साइट है वहाँ से आप जाके इसका ऑनलाइन आवेदन आप कर सकते हैं। तो अभी इसका ऑनलाइन आवेदन का लिंक अभी शुरू नहीं हुआ है, जब शुरू होगा तो आपको उसका इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। और अब ये इसके बाद देख लेते हैं मोड ऑफ सिलेक्शन के बारे में। तो मोड ऑफ सिलेक्शन आप देखिए इसमें कोई किसी प्रकार का आपको यहाँ पे एग्जाम नहीं होने वाला है। जैसे कि पता है कि जो भी मैक्सिमम अप्रेंटिसशिप यहाँ पे निकल के आता है उसमें कोई आपका एग्जाम नहीं होता है, मेरिट बेसिस पर ही सिलेक्शन आपका होता है। और इसमें आप देखिए कि जो आपका सिलेक्शन होगा जो आपका मेरिट बेसिस पर होगा, और ये जो मेरिट आपका तैयार किया जाएगा आप देख लीजिए based on merit list which Would be prepare taking the average of the percentage of marks obtained by applicant in both matriculation and ITI examination, यानी कि जो आपने टेंथ में मार्क्स अपने स्कोर किए होंगे उसका पचास पचास परसेंट और जो आईटीआई में आपने स्कोर किए होंगे उसका पचास परसेंट, दोनों के एग्जाम के बेसिस पे आपका मेरिट यहाँ पे तैयार होगा। दोनों का इक्वल आपका वेटेज यहाँ पे रहने वाला है। तो इसके बेसिस पे आपका इस मेरिट आपका यहाँ पे तैयार किया जाएगा। उसके बाद शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट को यहाँ पे डीवी वगैरह के लिए यहाँ पे बुलाया जाएगा। ट्रेनिंग पीरियड रहेगा वो आपका एक साल के ट्रेनिंग पीरियड रहेगा। जो भी स्टाइपेन है, जो आपका अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग पीरियड में आपको स्टाइपेन भी प्रोवाइड किया जाएगा। जो भी यहाँ पे गवर्नमेंट का रूल है उसके अनुसार से आपको स्टाइपेन जो है मिल जाएगा। और उसके बाद यहाँ पर दिया गया है कि जब यहाँ every trade apprentice on a completion of the training will be granted a certificate of proficiency. जब आप यहाँ पर ट्रेनिंग अपना कंप्लीट कर लेंगे तो आपको सर्टिफिकेट ऑफ प्रोफिशिएंसी आपको यहाँ पे दिया जाएगा नेशनल काउंसिल के, के तरफ से। तो ये आपको एक सर्टिफिकेट भी आपको मिलेगा। तो यहाँ पे आप जब ट्रेनिंग आपका पूरा हो जाएगा उसके बाद इसका कोई यहाँ पे एकोमोडेशन वगैरह भी आपको प्रोवाइड यहाँ पे नहीं किया जाएगा। तो ये सब चीज़ें आपको पहले ही इसमें बता दिया गया है। बाकी आपको यहाँ पे सीट का आप पूरा डिटेल आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैकेनिकल डिपार्टमेंट में या ये आपका प्रयागराज डिवीजन की तरफ से निकाला गया, आपको पता ही होगा। और इसमें आप अलग अलग trade में कितना सीट है आपको पूरा डिटेल आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो पूरा आपको यहाँ पे लिस्ट आपको यहाँ पे दिया गया है। इस PDF का लिंक हमारे टेलीग्राम में ग्रुप पर मैं डाल दूंगा। अब ये देख लेते हैं ज़रा कि अगर आप अप्रेंटिसशिप करते हैं तो इससे आपको क्या फ़ायदे होगा, तो थोड़ा सा इसके बारे में इसमें बताया गया है। लेकिन ये जो इसके बारे में यहाँ पे बताया गया है, और देखिए यहाँ पे आपको दिया गया है कि in case of the direct recruitment from open market to the post category in level one R S अठारह हज़ार से लेकर आपका छप्पन हज़ार नौ सौ, और ये course completed at apprenticeship apprentice training and railway establishment and possessing national apprenticeship certificate यानी कि एन एस सी। यानी कि इसमें कहा जा रहा है, आप समझिए कि अगर यहाँ पे रेलवे की तरफ से डायरेक्ट रिक्रूटमेंट अगर निकल के आता है और ये डायरेक्ट डायरेक्ट रिक्रूटमेंट केवल यहाँ पे लेवल वन की बात किया जा रहा है, यानी कि जो भी ग्रुप डी के अंतर्गत आपका जो वैकेंसी अगर निकल के आता है, जिसका यहाँ पे जो पे स्केल आप देख लीजिए अठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ तक आपको दिया यहाँ पे दिया गया है, तो आपको इसमें बीस परसेंट का आपको यहाँ पर रिजर्वेशन आपको यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा। तो इसमें एक बात बताया गया है कि जो कैंडिडेट अगर रेलवे से अगर अप्रेंटिस अगर आप करते हैं, कि अगर आप यहाँ पे एन एस सी का सर्टिफिकेट आप अप्रेंटिसशिप पूरा करने के बाद ले लेते हैं तो आपको यहाँ पे बीस परसेंट का आपको यहाँ पे जो जो भी वैकेंसी आएगा उसमें बीस परसेंट सीट जो है यहाँ पे अप्रेंटिस के लिए यहाँ पे रिजर्व रहेगा। तो ये कुछ आपको बेनिफिट्स के बारे में बताया गया है। तो और ये जो यहाँ पे फैसला था, ये तो जब ग्रुप डी की वैकेंसी जब आया था उसी समय ये क्लियर हो गया था कि इसमें बीस परसेंट आपको रिजर्वेशन यहाँ पे दिया जाएगा। लेकिन ये बातें यहाँ पे फिर से notification में भी आपको यहाँ पे बताया गया है। बाकी अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो इसे अप्लाई कर सकते हैं। बाकी कोई डाउट्स हो तो नीचे comment सेक्शन में जाकर आप जरूर पूछिए, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन आप प्रेस कर लीजिए।